नमस्कार प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम नाइन्थ क्लास के मैथ सब्जेक्ट के चैप्टर नंबर सेवन त्रिभुज की एक्सरसाइज सेवन पॉइंट फोर के क्वेश्चन नंबर सिक्स को सोल्व करने जा रहे हैं। देखिए क्या कहता है, दर्शाइए कि एक रेखा पर दिए हुए बिंदु से जो उस रेखा पर स्थित नहीं है, जितने रेखाखंड खींचे जा सकते हैं उनमें लंब रेखाखंड सबसे छोटा होता है। हमें क्या दिया हुआ है, एक रेखाखंड दिया हुआ है। मान लीजिए हमारे पास ए बी कोई रेखाखंड है और यहाँ पे पी कोई बिंदु है जो उस रेखा पर स्थित नहीं है। यहाँ से जितने भी रेखाखंड, एक तो हम लंब खींच सकते हैं और जितने भी रेखाखंड आप खींचोगे, कितने भी रेखाखंड खींच लिए, जितने भी हम रेखाखंड खींचेंगे उनमें जो लंब होगा वो सबसे लंब रेखाखंड सबसे छोटा होगा। ठीक है, मान लेते हैं ये हमारे पास पी क्यू जो है लंब है और इसमें हम ये मान लेते हैं ये पॉइंट क्या हो गया हमारा, सी हो गया। देखिए सॉल्यूशन में ए बी रेखा खंड पर बिंदु P से P से हमने क्या पी क्यू लंब व, देखिए कोई भी हो सकता है, ये पी सी भी हो सकता है, अन्य कोई भी हो सकता है, तो मैं कोई दो ले रहा हूं, एक ये ले लिया, एक अलग से ले लिया हमने। पी क्यू लंब व पी सी एक रेखाखंड खींचा, रेखाखंड खींचा। ठीक है, सी की बजाय यहां पे लेते आर ले सकता था, एस ले सकता था, कोई भी ले सकते हैं हम। ठीक है, अब देखिए इस त्रिभुज पी क्यू सी में, अब त्रिभुज बन गई ना हमारे पास, ये त्रिभुज पी क्यू सी में हमारे पास जो कोण क्यू है, कोण क्यू जो है वो नब्बे डिग्री है और कोण क्यू इस सी से क्या होगा, बड़ा होगा। कोण क्यू बड़ा है कोण सी से, क्योंकि एक त्रिभुज में एक ही नब्बे डिग्री का कोण हो सकता है। ठीक है, बाकी दोनों उससे क्या होंगे, छोटे होंगे। तो कोण क्यू बड़ा है कोण सी से। अगर कोण क्यू सी से बड़ा है तो इसके सामने वाली जो भुजा होगी, मतलब पीसी, पीसी जो है वो बड़ी होगी किससे, पी क्यू से। पीसी जो है पी क्यू से। अगर आपने, तो हमारे पास पी क्यू क्या हो गया, छोटा हो गया। अगर आप यहाँ पे भी कोई पॉइंट लेते हैं, यहाँ पे भी अगर हम कोई पॉइंट लेके रेखाखंड खींचेंगे, यहाँ पे ये कोण फिर बड़ा होगा, इसके सामने वाली भुजा इससे क्या होगी, बड़ी होगी। तो पी क्यू जो है, पी क्यू लंब अन्य सभी रेखाखंडों से रेखाखंडों से छोटा होगा। सिंपल सा, क्योंकि हर एक में हमारे पास ये कोण नब्बे डिग्री का होगा तो वो अन्य भुजाओं को क्या बना देगा, इसके सामने वाली भुजा क्या हो जाएगी, हमेशा बड़ी हो जाएगी। यही हमने प्रूव करना था, तो बहुत ही आसान सा था। चलिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।